हेलो, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं रीजनिंग के क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करने जा रहे हैं पार्ट वन। इस सीरीज़ में हम डिस्कस करने वाले हैं जितने भी क्वेश्चंस आपसे एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन हम जो है इस सीरीज़ में कवर करने वाले हैं। एक एक करके हम सारे क्वेश्चन कवर कर लेंगे जितने भी आपसे एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए हैं, क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम में रीजनिंग के क्वेश्चन अगर आप पास्ट ईयर के ही कर लें तो सफिशिएंट होता है, लेकिन उसके अलावा भी आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर जब सीरीज़ शुरू होएगी तब मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ अभी स्टार्ट है, इंपॉर्टेंट डेज अदर चीज़ें अभी अपलोड्स हो रही है, तो धीरे धीरे जो है मैथ्स वाला पार्ट्स और रीजनिंग वाला पार्ट डिटेल में अपलोड होगा। तो इस चैनल पर हम जो है सारे के सारे रीजनिंग सीरीज़ जो पास्ट ईयर एग्जाम में आई हुई है वो हम यहाँ कवर करने वाले हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं पार्ट वन क्वेश्चन नंबर वन से। देखिए क्वेश्चन नंबर वन, अब ये जो क्वेश्चन है कई बार एग्जाम में आता है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमें रीजनिंग क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हमें रीजनिंग के पैटर्न को समझना पड़ेगा, इसमें पैटर्न्स क्या है। सबसे पहले जब हम इस क्वेश्चन को करते हैं तो हम पहले सीरीज़ चेक करते हैं कि सीरीज़ किस पैटर्न में दी हुई है। पहले हम चेक करते हैं क्या डिजिट में प्लस तो नहीं हुआ। तो अगर हम देखें क्या डिजिट में प्लस हुआ है, क्या डिजिट में माइनस तो नहीं हुआ, क्या डिजिट में मल्टीपल तो नहीं हुआ, तो हमें ये सारी चीज़ें जो है रीजनिंग में चेक करनी होती है। आइए हम चेक करते हैं रीजनिंग में ये किस पैटर्न से है। देखिए अगर हम बात करें तो फर्स्ट डिजिट लिखिए फिफ्टी, नेक्स्ट जो लिखा है फाइव हंड्रेड। अगर मैं बात करूं तो अगर हम देखें तो ये मल्टीपल टेन है। अगर हम देखें फिफ्टी मल्टीपल टेन कितना होगा, फाइव हंड्रेड। ठीक है, तो पहले अगर हम बात करें तो फिफ्टी मल्टीपल टेन और फिर फाइव हंड्रेड के बाद लिखा है हंड्रेड, तो ये क्या है, डिवाइड बाय फाइव, मतलब पैटर्न क्या चल रहा है, मल्टीपल टेन डिवाइड फाइव। तो अगला क्या होना चाहिए, हंड्रेड का मल्टीपल टेन होना चाहिए। क्या हंड्रेड मल्टीपल टेन है? हाँ मल्टीपल टेन है। तो अगला क्या होगा, थाउजेंड डिवाइड फाइव होना चाहिए, तभी ये सीरीज बनेगी। तो आंसर इसका क्या आ जाएगा, टू हंड्रेड। तो अगर हम बात करें फर्स्ट का, इसमें ऑप्शंस क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड। देखिए अब इसको ध्यान से, एक और पैटर्न इसमें चल रहा है, अगर हम ध्यान, ध्यान से देखें फिफ्टी मल्टीपल टू, तो ये हंड्रेड मल्टीपल टू टू हंड्रेड आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए फाइव हंड्रेड मल्टीपल टू थाउजेंड और थाउजेंड मल्टीपल टू, अगर हम नेक्स्ट सीरीज देखना चाहेंगे तो थाउजेंड मल्टीपल टू टू थाउजेंड आ जाएगा। तो इस तरीके से हम जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं इसका आंसर्स कैसे होना है। अगर हम इस पैटर्न्स के बारे में बात करें तो दो तरीके से आंसर्स इसके हो रहे हैं। अगर हम देखें फिफ्टी, फाइव हंड्रेड, हंड्रेड और थाउजेंड, तो फिफ्टी मल्टीपल अगर हम बात करें तो मल्टीपल टेन चल रहा है पहला, तो फाइव हंड्रेड आ गया। अगर हम बात करें तो फाइव हंड्रेड डिवाइड बाय फाइव कितना आ गया, वन हंड्रेड आ गया। अब देखिए पहले मल्टीपल टेन फिर डिवाइड फाइव, तो अगला स्टेप क्या होगा, मल्टीपल टेन, तो हंड्रेड मल्टीपल टेन कितना हो जाएगा, थाउजेंड। अब मल्टीपल टेन हो गया, उसके बाद क्या करना है, डिवाइड बाय फाइव, तो थाउजेंड डिवाइड बाय फाइव कितना हो जाएगा, थाउजेंड डिवाइड बाय फाइव, तो टू हंड्रेड। तो आप दोनों पैटर्न से इस क्वेश्चंस के आंसर्स को कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपको समझ आ गया होगा इस क्वेश्चंस को कैसे करना है। तो इसका आंसर इसमें क्या हो जाएगा, बी टू हंड्रेड, ठीक है। ये क्वेश्चंस आपको करना है और इसका आंसर्स आप क्वेश्चन करके आप इसका आंसर्स कमेंट कर देंगे, ठीक है। पैटर्न आपको मैंने ये समझा दिया, ये पैटर्न्स क्या चल रहा है, मल्टीपल टेन डिवाइड बाय फाइव, या एक और ऑप्शन है फिफ्टी मल्टीपल टू, और ये भी क्या होगा, मल्टीपल टू, फाइव हंड्रेड मल्टीपल टू तो थाउजेंड। अगर हम अगली सीरीज़ भी निकालनी हो तो हम अगली सीरीज़ भी निकाल सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड हमें यहाँ पर बताना है क्या आएगा। तो सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा इन दोनों पैटर्न्स में रिलेशंस क्या है, थ्री और सेवन टू नाइन में रिलेशंस क्या है। देखिए अब यहाँ पे ये तो थ्री है, अब हम इसमें कुछ भी नहीं कर सकते, यहाँ तो हम चेंजेस नहीं कर सकते, लेकिन हमें ये पता करना है सेवन ट्वेंटी नाइन क्या है। तो देखिए जब भी ऐसी सिचुएशन हो तब आपको क्या चेक करना है, ये सेवन टू नाइन कुछ ना कुछ थ्री की होगा। अब क्या होगा, थ्री का स्क्वायर हो सकता है, क्यूब हो सकता है, फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है, तो आपको चेक करना है। तो आपको कई सारी क्यूब तो पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूँ स्क्वायर, स्क्वायर आप ट्वेंटी तक याद कर लेना, और क्यूब अगर मैं बात करूँ तो क्यूब आप जो है सेवन एट तक याद रखना, ठीक है। अदर आपको चेक करनी पड़ेगी। अब अगर हम ये ध्यान से चेक करेंगे तो सेवन टू नाइन जो है, सेवन टू नाइन अगर हम बात करें तो ये हैगा थ्री की पावर सिक्स। तो जब आप थ्री को सिक्स टाइम्स मल्टीपल्स करेंगे तो सेवन टू नाइन आ जाएगा। अब सेवन टू नाइन आ जाएगा और ये क्या है, थ्री की पावर वन। तो रिलेशन इसमें क्या है, थ्री की पावर सिक्स इस टू थ्री की पावर वन। तो अब हमें यहाँ रिलेशन बनाना है, तो ये क्या होगा, किसी की पावर सिक्स ज़रूर होगा, तो ये है किसकी पावर, टू की पावर सिक्स। अगर आप देखेंगे टू की पावर सिक्स कितना है, सिक्सटी फोर। तो अगला क्या होगा, ये टू की पावर वन। तो इसका हमें इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, ठीक है। ये क्वेश्चन समझ आ गया आपको। हमें हमेशा पहले देखना है जो हमें गिवन है उसमें रिलेशन चेक करना है रीजनिंग में। तो जब हमने इसमें रिलेशन चेक करा तो ये थ्री की पावर वन और ये थ्री की पावर सिक्स। फिर हमने चेक करा ये किसकी पावर सिक्स है, तो हमें ये पता चला कि ये टू की पावर सिक्स है, और जब ये टू की पावर सिक्स है तो ये क्या होगा हमारा, टू की पावर वन। तो टू की पावर वन कितनी होती है, टू। तो इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, ठीक है। और ये क्वेश्चन नंबर सेकंड का आप होमवर्क जो है ये आंसर्स करके आप इसका कमेंट करेंगे आंसर, ठीक है। Thank you.